हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है shiksha news YouTube channel पे। फ्रेंड्स, जो आज की वीडियो होने वाली है वो होने वाली है जो भी बच्चे जो है railway NTPC का जो एग्जामिनेशन जो है, जिन भी बच्चों ने जो है CBT 1 का जो है एग्जामिनेशन दिया है, मेरे पे जो है काफ़ी ज़्यादा कमेंट आया है। तो काफ़ी बच्चे जो है ये पूछते हैं कि सर CBT 1 का जो है इसका रिजल्ट कब तक आ, आएगा, कब तक नहीं आएगा। तो इस वीडियो के माध्यम से जो है मैं आपको बताऊंगा कि CBT 1 का जो है कब तक रिजल्ट आने के आसार हैं, कब तक नहीं है। और ये जो news है खुद देखिए जी news ने दिखाई है। जी news जो न्यूज़ चैनल है उसका, जैसे आप देखते भी होंगे जी news को रात में, तो ये देखिए जी news ने खुद ये खबर दिखाई है कि इसका रिजल्ट जो है CBT 1 का कब तक आ सकता है, कब तक नहीं आ सकता। तो इस वीडियो के माध्यम से जो है मैं आपको बताऊंगा इसका पूरा प्रोसेस। आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें और फ्रेंड्स वीडियो जो है वो कंप्लीट देखना, ठीक है, जब भी आपको जो है पता चल पाएगा। तो स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स वीडियो और देखते हैं जी news के माध्यम से क्या खबर बताइए क्या नहीं बताइए CBT 1 के रिगार्डिंग, ठीक है। तो इन्होंने लिखा है CBT 1 परीक्षा की आंसर की ऑफिशियली वेबसाइट पे जो है वो जल्द जारी की जाएगी। यानी जो आंसर सी है, आंसर की है वो सबसे पहले आएगी और आंसर की जारी होने के बाद उसमें जो गलत प्रश्नों का उत्तर पर ऑब्जेक्शन भी दर्ज कराया जाएगा। यानी देखिए सबसे पहले तो इसकी जो है आंसर शीट ही आएगी। आंसर शीट आने के बाद उसमें जो है आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ऑब्जेक्शन यानी अगर सपोज़ अगर आपको लगता है जैसे कोई क्वेश्चन एग्जामिनेशन में एग्जामिनेशन ने जो है वो गलत कर रखा है, आपको लगता है कि वो मेरा जो है वो सही होना चाहिए, तो आप उस पर जो है ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। सबसे पहले तो वही आएगा और उसके बाद जो है इसमें रिजल्ट आएगा। तो देख लेते हैं और क्या आगे बोला गया है। नई दिल्ली आरआरबी की तरफ से RB RBI NTPC NTPC CBT one one की ऑनलाइन मोड में आयोजित की गई छः चरण में 28 दिसंबर से 8 अप्रैल को हुई थी। मैं यानी इसकी जो परीक्षा है पूरे जो है इसमें छः चरण लग गए थे इसकी परीक्षा को कराने में, यानी first phase, second phase, third phase, ऐसे करते करते जो है छः फेज़ हुए हैं। और 28 दिसंबर से 8 अप्रैल 2021, 8 अप्रैल 2021 को जो है परीक्षा जो है संपन्न हुई है। ऐसे में बोर्ड अब परीक्षा की तैयारियों में जुट गया है, यानी बोर्ड जो है <clears throat> परीक्षा की तैयारी में जुट गया है। CBT 1 के 1 का रिजल्ट निकालने में और CBT 2 की जो तैयारी होगी उसमें जो है वो बोर्ड जो है वो जुड़ गया है।
CBT 1 की परीक्षा की आंसर की जो है ऑफिशियली वेबसाइट पे जो है वो जल्द जारी की जाएगी। आंसर की आंसर की जारी होने के बाद गलत प्रश्नों का उत्तर ऑब्जेक्शन दर्ज करा सकते हैं। वही गलत प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन दर्ज कराने के बाद बोर्ड की तरफ से फाइनल आंसर की जो है उसके बाद जारी होगी। पहले तो आपका जो है इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जारी होगी ऑब्जेक्शन के लिए, उसके बाद जो है फाइनल जो है वो आंसर की जारी होगी। फाइनल आंसर की जारी होने के बाद ही जो है वो आपका रिजल्ट आएगा आपकी ऑफिशियली वेबसाइट पे। यानी जो है पहले जो है अब फाइनल जो इनकी जो है ऑफिशियली वेब ऑफिशियली जो आंसर की रिलीज़ हो जाएगी उसके बाद ही इनका जो है वो रिजल्ट आएगा। हालांकि बोर्ड की तरफ से अभी रिजल्ट की तारीखों को लेके जो है अभी कोई भी ऐलान नहीं किया गया है। अभी जो है कोई भी ऐसा ऐलान नहीं किया गया कि रिजल्ट कब तक आएगा, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि बोर्ड अभी जो है CBT 1 की परीक्षा CBT 1 की परीक्षा का result R R R C R R C group D की परीक्षा के आयोजन करने के बाद ही करेगा। यानी बोर्ड जो है अभी जो आपको पता है अभी इससे पहले जो है ग्रुप डी, उससे पहले देखिए ग्रुप डी की परीक्षा होनी है, उससे पहले उसके बाद ही जो सीबीटी का वन जो है वो रिजल्ट निकाला जाएगा। अभी जो है इन्होंने यही कुछ बताया है। और आगे देख लेते हैं और आगे क्या बताया गया है। लेकिन बोर्ड की तरफ तरफ से अभी जो है RBI group D RRC group D की परीक्षा परीक्षा की तारीखों का ऐलान भी नहीं किया गया। पहले ऐसा माना जा रहा है कि बोर्ड ग्रुप डी की परीक्षा जून तक आयोजन करा करा लेगा, लेकिन कोरोना संक्रमण की वजह से अभी जो परीक्षा की तारीखों का ऐलान जो है अभी कुछ नहीं किया जा सकता। तो कुल मिला के इन्होंने अभी तक यही बोला है कि अभी भी देखिए इस टाइम स्थिति जो है भारत में जो है बहुत क्रूशल स्थिति में जो है भारत देखिए गुजर रहा है। तो अभी भी अभी तक देखिए कुछ भी बोलना जो है जल्दबाजी ही होगी, क्योंकि <clears throat> इन्होंने साफ-साफ यही बोल दिया है कि सबसे पहले जो है ये ग्रुप डी की परीक्षा कराएंगे, उससे पहले जो है आपका रिजल्ट आने वाला नहीं है। ग्रुप डी की उस हो सकता है उससे पहले ये जो है अपनी आंसर की रिलीज़ कर दे, लेकिन रिजल्ट जो है वो ग्रुप डी की परीक्षा के बाद ही हो पाएगा, क्योंकि इस टाइम जो है बोर्ड जो है बहुत व्यस्त है, क्योंकि इनको इनको पता ही है आंसर की भी जारी करनी है और आ, एक से दो करोड़ के आसपास जो है बच्चा जो है ग्रुप डी में है, उनको उनका भी इन्होंने एक एग्जामिनेशन दिलवाना है। तो इस वजह से जो है बोर्ड जो है काफ़ी व्यस्त है इनका एग्जामिनेशन में। तो आपसे मैं यही यही कहूँगा, जिन भी बच्चों को लगता है कि CBT 1 उनका क्लियर हो जाएगा, वो जो है CBT 2 की जो है वो तैयारी तैयारी करें, है ना। और जो जो आपने सब्जेक्ट पढ़े थे उन्हीं को पढ़ना है आपको, दोबारे तिवारे पढ़ना है, उन्हीं को टेस्ट सीरीज़ लगानी है आपको। जितनी आपका अगर सिलेबस पूरा है तो आपको टेस्ट सीरीज़ पे सबसे ज़्यादा जो ध्यान देना है वो टेस्ट सीरीज़ पे ही ध्यान देना है, और आपको इतना ध्यान नहीं देना अगर आपकी तैयारी पूरी नहीं है। अगर आपकी कुछ क्वेश्चन में दिक्कत हो रही है तो आपको बार-बार क्वेश्चन की जो है वो आपको प्रैक्टिस करनी है, बार बार क्वेश्चन की जो है आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो जब भी इसका रिजल्ट आता है, वैसे अभी जो है आप ग्रुप डी की भी जिस बच्चे ने फॉर्म भर रखा है तो वो भी जो है ग्रुप डी की भी तैयारी करें बच्चा, है ना। CBT 2 की भी करें, ग्रुप डी की भी करें, है ना। जिसमें भी आपका सिलेक्शन होगा सबसे पहले जो है आपको इसी में जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, जब भी इसका रिजल्ट आता है सबसे पहले जो है आपको shiksha news YouTube channel के माध्यम से जो है आपको बता दिया जाएगा। जब भी आता है, आपको छोटी सी भी जानकारी हो मिलती है हमारे तरफ से, कुछ भी होता है तो सबसे पहले जो है आपको हमारे चैनल्स पे ही देखे देखने को मिलती है। तो आप हमारे चैनल को अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों पे शेयर करें ताकि उनको भी पता चल सके RRB NTPC का रिजल्ट को लेके। अभी जो है थोड़ा टाइम है, ग्रुप डी की तैयारी में करें आप, और ग्रुप सबसे पहले जो है बोर्ड ग्रुप डी की परीक्षा लेगा, उसके बाद ही आपका रिजल्ट देगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में फिर इतना ही, और आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। आपका फ्रेंड्स बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Thank you friends.